तो प्रीवियस टॉपिक के अंदर हमने एक क्विक इंट्रो देखा था सेक्शन का, सेक्शंस होते क्या हैं, बनाते क्यों हैं, उसके अंदर क्या क्या शो होता है। इस टॉपिक के अंदर हम बड़ा ब्रीफ सा, ये एक छोटा लेक्चर होगा, हमारा टॉपिक होगा, जिसमें हम कुछ टर्म्स का Introduction लाजमी रिकैप करेंगे कि सेक्शन जब हम बना रहे होंगे उसमें कौन कौन सी जो टर्म्स हम इस्तेमाल कर, थोड़ा सा उसका again I not go into detail, अगर हम डिटेल में जाएंगे तो बहुत टाइम टेकिंग टास्क होता है और ये कुछ ऐसी टर्म्स हैं जो शायद आपके लिए कंफ्यूजिंग भी हों, लेकिन क्विकली मैं एक प्रेजेंटेशन भी आपके ये आ, आ जाएगी आपके पास मटेरियल्स में। आपको पता होना चाहिए कि कल कल को आप अगर किसी साइट पे वर्क कर रहे हैं या आप इवन के ड्राइंग बना रहे हैं तो आपको जस्ट टर्म्स का बेसिक एक, एक कॉन्सेप्ट होना चाहिए। जब भी आपके पास कोई भी आपको एक्स वाई ज़ी पर्सन आके कहता है कि जी आपने एक House Plan बनाना है, आपने एक घर का नक्शा बनवाना है, उसके सेक्शन की बात होती है, तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, आप डेफिनेटली उस साइट पे जाते हैं और उसमें नॉर्मली क्विकली मैं एक मिनट में आपको एक्सप्लेन, बोरिंग होती है। बोरिंग क्या करते हैं, बोरिंग से हम वाटर टेबल लेवल देख रहे होते हैं कि पानी जहाँ पे हम ये चीज़ बनाने जा रहे हैं वहाँ पे पानी का लेवल क्या है। अगर तो पानी का लेवल बहुत ऊंचा है तो नॉर्मली तो हम वहाँ हैवी स्ट्रक्चर रिकमेंड ही नहीं करते। सपोज़ आपने कोई industry बनानी है और पानी का लेवल ऑलरेडी बहुत हाई है, सेम ज़्यादा इलाका है, तो कल को जब आप industry बनाएंगे तो industry मे कोलैप्स, क्योंकि ऑलरेडी पानी बहुत ऊंचा है तो किसी भी टाइम, अक्सर आपने देखा भी होगा बहुत सारी जगहों पे ऐसा आपने देखा होगा जिसे कहते हैं धंस जाना, कि बिल्डिंग्स जो हैं वो ज़मीन के अंदर आपकी फॉर्मली टोटली की टोटली धंस गई हैं। तो हम सबसे पहले बोरिंग करते हैं और वाटर टेबल लेवल हम देखते हैं। इसके बाद हम सॉइल लेके उसकी सॉइल टेस्टिंग होती है, डिफरेंट लैब्स मौजूद हैं। जिस यूनिवर्सिटी में मैं सर्व कर रहा हूँ यूईटी लाहौर के अंदर एक बहुत अच्छी टेस्टिंग लैब है, अक्सर वहाँ पे बहुत दूर दूर से लोग टेस्टिंग करवाने आते हैं मट्टी की। उससे आपकी सॉइल बेरिंग कैपेसिटी पता चलती है, ये जो मट्टी है इसकी अपनी बेरिंग कैपेसिटी कितनी है, कितने लोड को ये बर्दाश्त कर सकती है, कितना लोड पड़ा तो ये कोलैप्स करके डैमेज हो सकती है। सॉइल बेरिंग कैपेसिटी बढ़ाई भी जा सकती है, हम उसके there are different method से हम जिसकी बेरिंग कैपेसिटी को इंक्रीज़ करते हैं, बट अगेन चेक ज़रूर करना है कि उसकी बेरिंग कैपेसिटी क्या है, कि आया वो एक हैवी स्ट्रक्चर को सपोर्ट कर सकती है या कोलैप्स तो नहीं हो जाएगा स्ट्रक्चर। तो ये भी we we must see that one as well and we must keep in mind that one as well. फिर इसके बाद एक्चुअली हमारा स्ट्रक्चर बनना स्टार्ट होता है, जिसमें हम स्टार्ट करेंगे कंपैक्शन हम करते हैं, फॉर एग्जांपल अर्थ को जो है हम कंपैक्ट करते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे पीसीसी की, बात करेंगे आरसीसी की। सो क्विकली कुछ टर्म्स हैं जो प्रेजेंटेशन में मौजूद होंगी। ये जस्ट हमने ओवर एक रिकैप किया कि क्या आप जब चाहते हैं तो ये किन चीज़ों को आप देखते हैं। तो अब बढ़ते हैं उस प्रेजेंटेशन की तरफ ताकि हम क्विकली कुछ टर्म्स से फेमिलियर हो जाएं जो हमने सेक्शन में इस्तेमाल करनी है।
सो ये हमारे पास क्विकली हम इसको वाइंड अप करते हैं। ये कुछ टर्म्स हैं जो हमें पता होनी चाहिए। हम बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है प्लेन सीमेंट कंक्रीट भी या प्लेन कंक्रीट सीमेंट भी इसको कहा जाता है। अक्सर आपका जो है वो इससे वास्ता पड़ता रहेगा, आप इसको इस्तेमाल करते रहेंगे। और ये पीसीसी इसको हम जब एब्रीवेट करते हैं तो ये मिक्सचर है हमारा सीमेंट, सैंड और कोर्स एग्रीगेट। तो एग्रीगेट अक्सर आपने देखा होगा किसी कंस्ट्रक्शन साइट के साथ से गुजरें तो आजकल तो क्योंकि लेटेस्ट मेथड्स हैं तो मट्टी, सीमेंट और आपकी बजरी को मिलाया जा रहा होता है और उससे जो हमारा मटेरियल बन रहा होता है वो हमारा होता है पीसीसी। और अक्सर आपने इसके इस्तेमाल देखे होंगे। आजकल इससे पहले मैनुअल होता था और अभी भी अगर आप जाएं इवन के विलेजेस में तो वहाँ पे मैनुअल तरीके से ये मिक्सचर बन रहा होता है। लेकिन अब ज़्यादातर जो है जो शहर हैं, जितने बड़े projects हैं, वहाँ आपने देखेंगे कि एक एक मशीन टाइप जो है वो चल रही होती है और वो रोटेट कर रही होती है, उसके अंदर ये एग्रीगेट डाला जाता है, खुद ब खुद वो उसको मिक्स कर रही होती है। इसकी एक रेशियो होती है से वन रेशो फोर रेशो एट। इसमें वन मीन्स आप अगर इसका एग्रीगेट पढ़ें तो वन आपका क्या होगा, आपकी सीमेंट है, फोर आपका सैंड है और एट आपका एग्रीगेट है। एग्रीगेट में नॉर्मली बजरी हम इस्तेमाल करते हैं। पर्पज़ इसका क्या होता है, इसका मेनली पर्पज़ होता है मॉइस्चर से बचाना। फॉर एग्जांपल से आपने कोई घर बनाया है, उसके नीचे डेफिनेटली पानी भी होगा, अगर उसमें वाटर टेबल लेवल हाई है तो आप अपने उस घर, आपने घर पीसीसी से ऊपर बनानी है वॉल्स, तो आप एक्चुअली अपने घर को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं नीचे वाली इन्वायरमेंट से। अगर ये पीसीसी सपोज नहीं है तो हो सकता है वो नीचे की जो नमी है वो आपके घर को डैमेज कर सकती है, डिस्टर्ब कर सकती है। इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए, और जितने हैवी स्ट्रक्चर हैं अगर आप देखें, अक्सर आपका गुजर होता होगा ऐसे कोई प्लाजा बन रहा हो या कोई बड़े कोई घर बन रहे हो तो आपने देखा होगा अक्सर जो है वो किसी बर्तन के अंदर या किसी चीज़ के अंदर रख के आप देखेंगे डाल रहे होते होंगे वो। तो इसका पर्पज़ क्या होता है कि हम एक लेयर एस्टैब्लिश कर रहे हैं कि नीचे जो हमारी जो ड्राइंग जो जो हमारी नीचे की नमी है या नीचे की जो भी मटेरियल्स हैं उनकी जो अपवर्ड मूवमेंट है उसको स्टॉप किया जा सके और स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी आ जाए हमारे डिज़ाइन के अंदर। सो ये बाकी आप इसकी फर्दर इसके अंदर हम कुछ एजेंट्स भी डाल सकते हैं, वाटर प्रूफिंग एजेंट्स, ताकि अगेन वही नमी को हम स्टॉप करें। तो ये आप आगे खुद पढ़िएगा, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट या मैंने आपको बता दिया तो और ईजी हो जाएगा। अब अगर आप इस लेक्चर के बाद अगर कहीं से मूव करें और कहीं भी ऐसी कोई मिक्सचर बन रहा हो तो आप गौर से खड़े होकर देख भी सकते हैं ताकि आपको आइडिया हो जाए पीसीसी का। और ये है, ये जी पिक्चर आप देखें, this is plain concrete cement, ये आप देखें वो यहाँ पे मिक्स किया जा रहा है और अक्सर projects में, और ये उसका जो है मटेरियल जब आप इसे मिक्स कर रहे होते हैं तो इस तरह आप इसको बनाते हैं। सो ये उसके देर आर डिफरेंट यूजेस हमने ऑलरेडी डिटेल में एक्सप्लेन कर चुके हैं, will not go into detail. Normally आपका बताया कि फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप अगर कॉलम्स बना रहे हैं, आप बीम्स दे रहे हैं, उसको फर्दर उसकी फुटिंग को इम्प्रूव करने के लिए as a bed of concrete ये हमारा अप्लाई हो रहा होता है। इसके बाद हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म होती है, that is R C C.
पहले हमने बात की पीसीसी की, अब हम बात कर रहे हैं आरसीसी की। आरसीसी अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। डिफरेंस इन दोनों के दरमियान ये है कि आरसीसी में आपकी स्टील इन्वॉल्व होती है, आपका सरिया इन्वॉल्व होता है। अक्सर आपने लाजमी ऐसी, ऐसे projects, ऐसे कुछ चीज़ें भी देखे होंगे, आप गुजर रहे हों तो सरिये का इस्तेमाल हो रहा होता है। अक्सर घरों में आजकल बड़ा कॉमन है, इवन के लिंटल के अंदर हम इसको यूज़ कर रहे होते हैं। तो सरिया क्या करता है, ये आपकी स्ट्रेंथ को, टेंसाइल स्ट्रेंथ की, स्ट्रेस की यहाँ बात आ रही होगी, इसको और ये मजबूत कर देता है। अब अगेन इसका कितने एम एम और इसकी फर्दर काफ़ी सारी डिटेलिंग है, will not go into details. RCC normally ज़्यादातर तो ये रूफ में आपके मटेरियल्स में यूज़ हो रहा होता है, बीम्स के अंदर यूज़ होता है, बट अगेन स्लैब में यूज़ होता है। बट अब बहुत सारे ऐसे projects हैं। रिसेंटली हमारी यू टी के अंदर एक project is is going on और बहुत uh, बड़ा project है, उसके काफ़ी सारे फ्लोर्स हैं, उसमें ग्राउंड के ऊपर ही दोनों चीज़ें जो है इंश्योर की जा रही हैं। पहले पीसीसी किया गया और अब पीसीसी के बाद ग्राउंड पे भी आरसीसी। और अक्सर आपने ऐसा देखा होगा कि आप गुजर रहे हो सामने आप ग्राउंड पे सरिया देखते होंगे इस्तेमाल हो रहा है, जिसमें क्या है आपकी अगेन सीमेंट इस्तेमाल हो रही है, सैंड और सरिया, सरिये का इस्तेमाल, स्टील इसे कहते हैं। और अक्सर बड़े बड़े projects में आप देखते होंगे आरसीसी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है। आरसीसी का जी भी आप अगर बिल्कुल आ, हम एक लेमैन का कॉन्सेप्ट देखें, स्ट्रेंथ को इंक्रीज़ करती है, स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी को और ज़्यादा बढ़ा देती है। अब अगेन इसकी टेस्टिंग होती है, इसकी different labs, again in in my university there is one lab जिसमें प्रॉपर सरिया लेके आया जाता है, उसको जो है वो बेंड किया जाता है कि कितनी आ, कितने प्रेशर वो बर्दाश्त करेगा और वो टूट जाएगा। और ऐसे जब ये बिल्डिंग कोलैप्स करती हैं वहाँ पे भी नॉर्मली ये रीजंस होती हैं बाज़ दफ़ा कि उसके अंदर आ, इतना प्रॉपर वो वो स्टील इस्तेमाल नहीं किया गया जितना उसके ऊपर लोड डाल दिया गया और वो बेंड हुआ और वो टूट गया। तो ये काफ़ी सारी टेंसाइल स्ट्रेस की, स्ट्रेन की बातें हैं, वो डिटेल में नहीं आएंगे। मेनली पर्पज़ इसका क्या है, स्टेबिलिटी, स्ट्रक्चर स्टेबिलिटी को इंश्योर करता है। तो इसके साथ हमारे पास there are many associated terms, तो आ, हम उनको इन डिटेल में नहीं जा रहे हैं, आप इसको खुद क्विकली देख लीजिएगा। हम आगे चलते हैं। सो हमारे पास जो है ये एक पिक्चर है, अगर आप इस पिक्चर में देखें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सरिया, ये एक्चुअली वो इसकी हम बात कर रहे थे, इस्तेमाल हुआ हुआ है। और ये भी I can see ये ग्राउंड पे ही जो है वो अप्लाई हुआ हुआ है। तो अगेन इसका पर्पज़ क्या है, ये स्टेबिलिटी और ज़्यादा बढ़ा देता है। जितने आपके बड़े मल्टी स्टोरी, मल्टी स्टोरी प्लाजाज ये जितने कंस्ट्रक्शन हो रही है उसमें इसको काफ़ी हद तक इंश्योर किया जाता है। ये आप और देखें, इसकी ज़रा और क्लैरिटी के साथ पिक्चर आपको यहाँ से नज़र आ जाएगी। और इसके साथ जो है इसके यूजेस क्या हैं, ये बीम्स के अंदर, लिंटल्स के अंदर, रूफ स्लैब्स के अंदर, स्टेयर्स के अंदर, वाटर टैंक्स, डैम्स और footings, columns. So you can use this, although keep in mind one thing and that is it's expensive. आपकी कॉस्ट आरसीसी से बढ़ जाती है, आरसीसी पीसीसी से ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है। तो ये डेफिनेटली बड़े projects में कॉस्ट भी उसकी काफ़ी, डैम्स की अगर बात हो रही है तो वहाँ पे तो आपके पास ऑलरेडी अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स होती है। और इसके साथ ये construction of bridges, retaining walls, so ये यहाँ पे highway, city roads, so you can use. Then plinth level, इस लेवल को हम ज़्यादा जो है क्लैरिटी के साथ अभी देखेंगे, एक इमेज जब हमारे सामने आएगी तो उसमें क्लियर क्लियर हो जाएगा हमारे पास। So it's the part of the super structure between natural ground level and finished floor level. के प्लिंथ लेवल का भी नॉर्मली लोड को डिस्ट्रीब्यूट करना पर्पज़ होता है कि जो आपका नेचुरल ग्राउंड लेवल है, सपोज आप जहाँ पे भी घर बना रहे होते हैं वहाँ ज़मीन का एक अपना एक एक लेवल होता है और फिर आपके एक फ्लोर का लेवल होता है। नॉर्मली हम फ्लोर को ज़मीन से ऊपर बना होता है, उसकी रीज़न कई हैं। एक तो पानी आपका बाहर घर से जा रहा होता है अक्सर, ऐसा तो कभी नहीं होता कि एक ज़मीन का लेवल ज़्यादा और आपके घर का कम हो तो पानी सारा आपके घर के अंदर आए। तो नॉर्मली क्या होता है, house level slightly floor level हमारा ज़्यादा होता है क्योंकि उसमें कुछ चीज़ें इन्वॉल्व हो जाती हैं। ये जिसे रोड़ा इन आम ज़ुबान में कहते हैं, ये होता है, इसके साथ लेयर्स होती हैं, अभी हम देखेंगे। तो ये जो इसके दरमियान का ये प्लिंथ लेवल है एक्चुअली, और ये सुपर स्ट्रक्चर होता है। इसका अगेन मकसद ज़्यादातर लोड्स की जो दीवारों पे आ रहा है वो तकसीम कर देना ताकि इक्वली वो आपकी ग्राउंड के ऊपर वो लोड तकसीम हो जाए, और ये रिस्ट्रिक्ट करता है seepage of storm water into the building. और इसके बाद डीपीसी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, is laid on plinth level के ऊपर हम डीपीसी जो है इसे कहते हैं डैम प्रूफ कोर्स। इसका पर्पज़ क्या होता है, ये भी आपकी नमी को ऊपर आने से रोकता है। अक्सर हम दीवारों में घर गुजर होते हैं तो दीवारों में हम देखते हैं नमी आई होती है घरों की, और बाज़ औक़ात ये नमी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि वो आपके घर के स्ट्रक्चर को गिरा भी सकती है। उस नमी को रोकने के लिए हम डीपीसी की एक लेयर जो है प्लिंथ लेवल के ऊपर प्रोवाइड करते हैं, और उसके मटीरियल्स हैं वो डिफरेंट, आप सर्च कीजिएगा आपको मिल जाएंगे। इसके साथ जो है हमारे पास ये, अगर आप इस पिक्चर में देखें, ये आपका लिंटल लेवल है, ये जो आप बता रहे हैं ये आप दरवाज़ों के ऊपर हम नॉर्मली देखते हैं, ये है प्लिंथ लेवल, दिस वन, ये हमारा एक्चुअल लेवल था जो हमारा ग्राउंड है, और ये हमने फ्लोर का लेवल, और ये सिल लेवल है जो हमारी जहाँ से विंडो स्टार्ट हो रही हैं। और इसके अलावा सिल लेवल, सिल लेवल क्या है, the level between the base portion of the window and portion of the floor above ground level. इसके दरमियान हमने पहले बात डिटेल की हुई है। मिनिमम सिल लेवल जो हाइट है वो यहाँ पे recommended, again it's not mandatory one, it's recommended that is 44 inches. So इसके बाद जो है हमारे पास लिंटल लेवल है। लिंटल लेवल क्या है, ये अभी हम एक पिक्चर में इसको और क्लियर कर लेते हैं। नेचुरल ग्राउंड लेवल या पढ़ लेंगे जहाँ पे हमारा ग्राउंड का नॉर्मल लेवल होता है। इसके साथ ये अगर आप नोट करें तो ये हमारे पास बिल्डिंग ग्राउंड लेवल है, ये उसका नेचुरल जो ग्राउंड लेवल है। इसके साथ हमारे पास ये वही डेफिनेशंस आ रही हैं रिकमेंडेड। अब यहाँ पे बहुत क्लैरिटी के साथ this one is roof level, lintel level ये दिस वन ये हमारा है। और अक्सर ये टर्म्स होती है कि आज फलां के घर का लिंटल डाल रहा है, तो ये विंडोज़ के ऊपर और इसकी भी सपोर्ट के अंदर इसके में सरिये का इस्तेमाल किया जाता है। डोर हमारी ये सामने है, ये हमारी सिल लेवल है जहाँ से विंडो स्टार्ट हो रही है, ये हमारी वॉल्स हैं, ये हमारा फ्लोर है, ये डीपीसी।
ये डीपीसी है एक्चुअली हमारा प्लिंथ लेवल के ऊपर। इसका पर्पज़ क्या है, नमी को रोकना, ये वाटर सप्लाई है, काफ़ी सारी डिटेलिंग है। सो इसके साथ we are having one picture, उसको हम क्विकली देख लेते हैं, फिर हम ये लेक्चर वाइंड अप कर रहे हैं। ये हम नेक्स्ट टॉपिक में इसको बनाएंगे सेक्शन को। सो ये अगर आप स्टार्ट करें तो सबसे पहले कंपैक्टेड अर्थ है, ज़मीन को हमने हमवार किया, उसके बाद हमने उसमें सैंड फिलिंग, ये घर का है, अगेन ये वेरी करेगा जब प्लाजा बनेगा क्योंकि उसका लोड ज़्यादा है तो उसमें चीज़ें और चेंज हो जाएंगी। इसके बाद हमारे पास सैंड फिलिंग है, अगर हम और कोई मट्टी अच्छी लेकर आ जाएं जिसकी बेरिंग कैपेसिटी, बाज़ औक़ात हम मट्टी की बेरिंग कैपेसिटी बढ़ा भी लेते हैं, हमारी मट्टी की अच्छी कैपेसिटी नहीं है तो हम कहीं से ऐसी मट्टी, आप अक्सर सुनते होंगे दरियाई मट्टी लेके आ रहे हैं लोग, तो वो मट्टी हम बाज़ औक़ात डाल देते हैं कैपेसिटी और इंक्रीज़ करने के लिए। तो सैंड फिलिंग हो गई हमारे पास। देन हार्ड कोर हम रोड़ा वगैरह अगर डालना चाहें, पीसीसी, और ये हमारी यहाँ पे जो है ये है हमारी डिटेल्स, और ये हमारे पास जो है वो रोड लेवल है, ये हमारी प्लिंथ लेवल है, और ये सिल लेवल जहाँ से विंडो स्टार्ट हो रही हैं, ये हमारे पास लिंटल लेवल जहाँ ये विंडोज़ और डोर्स एंड हो रहे हैं, ये हमारी रूफ डिटेलिंग है। अब रूफ के अंदर के कंपोनेंट्स ये आपके सामने हैं, इसमें हम स्लैब्स सबसे पहले डालते हैं, फिर हाफ बिटुमेन डालते हैं, एक शीट डाल देते हैं। तो ये आ, जो है ये ओवरहेड जो हमारा टैंक नॉर्मली बना होता है। सो नेक्स्ट टॉपिक के अंदर हम डिटेल में ये अपना सेक्शन ड्रॉ करेंगे। ये जो लेयर्स हैं, अब एक लास्ट जो चीज़ इसमें समझने वाली है वो ये है कि ये जितनी लेयर्स हैं ये क्योंकि सिम्बॉलिक हैं, इन इन सेक्शन आप सिम्बॉलिक रिप्रेजेंटेशन दे रहे होते हैं। तो नॉर्मली जितने भी जो ड्राफ्ट्समैन आर्किटेक्ट काम कर रहे हैं वो as it is copy paste करते हैं, यानी ज़रूरी नहीं कि हम हम भी कल ऐसे ही करेंगे, हम अलाइन कर लेंगे, हमारे पास ऑलरेडी बनी हुई पड़ी होंगी, हम अलाइन करेंगे अपने घर के ऊपर, और ये सारे अलाइन ही करते हैं, ये सिम्बॉलिक हैं। आप इसको चेंज कर सकते हैं according to nature of your project, according to the load of your project. आप जो घर बना रहे हैं, जो कुछ अथॉरिटी को जमा कराने के लिए एक सिम्बॉलिक हम बता देते हैं कि ग्राउंड से नीचे ये ये चीज़ें हैं, उनमें इतने इंच ये है, इतने इंच। नॉर्मली एक फीट ग्राउंड से नीचे होता है आपका फ्लोर लेवल से, और एक फीट की आपकी रूफ की डिटेल्स होती हैं। But again it may vary from project to project, from building to building, depending upon the the requirements of clients. Authority को सबमिशन में हम नॉर्मली एक एक जस्ट एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन दे रहे होते हैं कि हमने सेक्शन और ये चीज़ें दिखा रहे होते हैं नॉर्मली कि विद इन सेक्शन घर हमारे, अगर ये रूफ है या ये दरवाज़ा है या खिड़कियाँ हैं, कुछ भी है। So in next topic definitely हम अपने जो हमने हाउस प्लान बनाया उसका सेक्शन ड्रॉ करेंगे। तो इस टॉपिक के अंदर हमने क्विकली जो है वो सेक्शन की फर्दर डिटेलिंग देखी और कुछ टर्म्स देखी हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। उसकी आल्दो हम बहुत डेप्थ में भी नहीं गए, लेकिन एक प्रेजेंटेशन आपके साथ मौजूद है। You can see these these terms, you can study these terms, you can read read these terms. Purpose ये है कि एक राह दिखाई है, अगर आपको कल को कोई सवाल करता है, कोई पूछता है, तो आपको एटलीस्ट कुछ टर्म्स का बेसिक आइडिया बताओ। अगेन दुनिया बहुत ही ओपन है, आप जितनी डिटेल में जाना चाहें आप इन चीज़ों की जा सकते हैं। सो नेक्स्ट टॉपिक में इंशाल्लाह हम फॉर्मली अपना कैड के अंदर सेक्शन ड्रॉ करेंगे।